हेलो एबरिवन मैं हूँ कलपना वेलकम बैक टू मैं चैनल तो आज का वीडियो उन लोग के लिए है जो है पिंपल्स के प्रॉब्लन से बहुत ही परशान पिंपल्स की सिकायत अधिकतर आली स्कीन वालों को ही होती है चाहरे पर पिंपल्स हो जाने पर हम सभी हो जाते हैं ब और किसी कि पिंपल्स जसके तस पड़े रह जाते हैं तो फ्रैंड इस वीडियो में मैं आपसे जो रैमडेश शेयर करने वाली हूं यह वाकई में बहुत ही कारगर है जिसे यूज कर आप पिंपल्स और पिंपल्स की दाखधवबों से पा सकते हैं निजा तो आइए जानत से चोट या घाव जल्दी ठीक हो जाते हैं इसलिए इसको पिंपर्स को ठीक करने के लिए भी यूज में लाया जाता है अलोविरा में एंटी बैक्टीरियल एंड एंटी इंफ्लेमेंटरी प्रॉपर्टीज भाई जाती है जिनसे कि ये पिंपर्स वैक्टीरिया से लड़काते हैं आपने इंकी बारा पत्कियों के लेकर उसे पीछ लें और उसमें फ्रस एरो लीफ से निकाली हुई एक चमच अलोवेरा जल को एड़ कर अच्छे से म इस मिक्सर को लगाने से पहले अपने चाहरे को अच्छे से वास कर लें और फिर इस मिक्सर को अपने पिंपर वाले अस्थान पर लगाएं अगर आपके चाहरे पर पिंपर वाले अस्थान पर लगाएं और अगर आपके चाहरे पर पिंपर्स और पिंपर्स के स्पोर्स ज करें और चेहरे पर पिंपल्स दागधब्बे जैसी प्रॉब्रम से छुटका रहा पाएं तो फ्रेंट से ही ती मेरी आज की वीडियो आपको मेरी वीडियो कैसे लगी कमें सिक्षर में जरूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक दीजिए और अगर आपने अभी तक मे नव्या टी वीडियो लव्यू याँ बाए